Hello students, my name is Nikhil Saini and I am in front of you with another video of this series that is Fundamental Rights. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं article 16, that is equality of opportunity in matters of public employment. तो जो सरकारी नौकरियाँ हैं उसमें इक्वालिटी मिलेगी, सबको अपॉर्चुनिटी जो है इक्वली मिलेगी। तो आइए इस आर्टिकल के बारे में हम पढ़ते हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है वो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट मैं आपको ये चीज़ बताना चाहूँगा कि आप इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप किसी गवर्नमेंट सर्विसेज की तैयारी नहीं भी कर रहे हैं, किसी एग्ज़ाम की तैयारी नहीं भी कर रहे हैं, तो भी इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। रिजर्वेशन जो है नाइनटीन फिफ्टीज़ से ही हमारे यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल रहा है, कुछ के हिसाब से रिजर्वेशन होना चाहिए और कुछ के हिसाब से बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो आपको इसके बारे में भी सीखने के लिए मिलेगा कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो क्या कहता है। तो चलिए ये हमारा वीडियो लेक्चर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि article16 में क्या दिया गया है। तो article16 क्लॉज 1 के अंदर दिया गया है that equality of opportunity for all citizens in matter of public employment. तो यहाँ पे एक वर्ड का ध्यान दीजिएगा, वो है सिटीजन्स। तो यहाँ पे पर्सन नहीं लिखा गया है, सिटीजन लिखा गया है। मतलब जो भारत के नागरिक हैं वही इक्वल हैं पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के मैटर्स के अंदर, ना कि सब लोग, सब पर्सन्स नहीं। फिर आगे चलते हुए देखेंगे हम इसके अंदर सेकंड क्लॉज में ये दिया गया है that there shall be no discrimination on the grounds of religion, caste, race, sex, place of birth, residence etcetera. तो रेसिडेंस पर कई जगह तो ऐसा बताया जाता है कि रेसिडेंस रिक्वायरमेंट है, तो ये तो एक्सेप्शन हो गया फिर कॉन्स्टिट्यूशन का। नहीं दोस्तों, इसको भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ही बताया हमारे संविधान निर्माता ने। तो हम article16 क्लॉज 3 के अंदर ये चीज़ पढ़ते हैं कि पार्लियामेंट जो है एक लॉ बना के ये चीज़ बता सकता है कि इस पोस्ट के लिए आपको रेसिडेंस जो है प्री रिक्वेसाइट है जॉब के लिए, ये चीज़ वो बता सकता है। तो ऐसा ही उन्होंने एक एक्ट बनाया था जिसका नाम था public employment requirement as to residence act 1957। अब इसने क्या किया, कुछ स्टेट्स के अंदर आप अगर वहां के रेसिडेंट हैं तो ही नॉन गैजेटेड पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। उन स्टेट्स का नाम था आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, त्रिपुरा और मणिपुर। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर बताई गई और धीरे-धीरे जो है ये एक्ट एक्सपायर हो गया था, इसको एक लिमिटेड टाइम के लिए रखा गया था। बट यहाँ पे क्या है, ये प्रोविजन अनेबल करता है पार्लियामेंट को कि वो आने वाले समय में भी जो है रेसिडेंस को एज ए रिक्वायरमेंट रख सकता है। तो चलिए चलते हैं article16 क्लॉज 4 की तरफ। article16 क्लॉज 4 जो कहता है वो ये कहता है that post can be reserved in government services for the backward classes. Backward classes, अब बैकवर्ड क्लासेस यहाँ पे ये चीज ध्यान देने की जरूरत है कि ये बहुत ही ब्रॉड टर्म है, इसके अंदर क्या-क्या इंक्लूड किया जा सकता है।
ये कौन तय करेगा? ये स्टेट तय करेगा। अगर स्टेट को लगता है कि एक क्लास जो है वो एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड नहीं है सर्विसेज के अंदर, तो वो उसे क्या है, रिजर्वेशन दे सकता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं article 16 क्लॉज 4A। तो ये जो 4A है ये ऐड किया गया था सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1995 के तहत। ये क्या कहता है कि रिजर्वेशन के अंदर भी जो है प्रमोशन रखे जा सकते हैं। तो ये तो अपने आप में बहुत वाइड टर्म हो गया कि प्रमोशंस के लिए भी रिजर्वेशन। तो ये जो चीज है ये एक डेवलपमेंट के थ्रू आई, जिसको हम अभी नहीं समझेंगे, वो एक डेवलपमेंट के अंदर समझेंगे इन सब के बाद में। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। वो ये कहती है कि article 16 क्लॉज 4B ये बोलता है कि जो वैकेंसीज अनफिल्ड रह गई, फॉर एग्जांपल अगर 50 हमने वैकेंसीज रखी ओबीसीज के लिए, उसके अंदर से उस एग्जाम में 40 जो है वही फिल हो पाई, बाकी 10 जो है वो रह गई। तो वो जो बाकी 10 है उनको कैरी फॉरवर्ड कर सकता है स्टेट, आगे ले जा सकता है, या तो अगले साल या उसके 5 साल बाद या उसके 3 साल बाद, जब भी स्टेट को लगे। और वो चीज जो है वो 50% सीलिंग लिमिट में क्या है, इंक्लूड नहीं होगा। अब ये 50% सीलिंग लिमिट क्या है ये भी हम आने वाले स्लाइड्स में समझेंगे। ये किसके द्वारा ऐड किया गया था? तो ये ऐड किया गया था एटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2001 के तहत। उस समय पे सरकार थी श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं। फिफ्थ, रिलीजियस डिनोमिनेशंस की जो पोस्ट होती हैं, जैसे कि कई स्टेट के अंडर मौलवी की अगर पोस्ट आएगी तो उसे मुस्लिम जो होगा वही, अ, उस पोस्ट के ऊपर जा सकता है। अगर वहीं पे किसी पंडित की पोस्ट आई तो वहां पे हिंदू जो है उसी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे जो रिलीजियस ऑफिसेज हैं वहां पे जो है रिजर्वेशन रखी जा सकती है कि उस पर्टिकुलर रिलीजन का इंसान ही वहां पे बैठेगा। ठीक, now next comes the article 16। Article 16 says and clause 6 says that state can reserve the post, post for economical weaker section. अब ये जो ऐड किया गया है ये 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019 से ऐड किया गया। इस एक्ट ने article 15 में भी चेंजेस किए और article 16 में भी चेंजेस किए। तो इस एक्ट के तहत क्या है, 10% रिजर्वेशन दी गई है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को। अब कौन है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन? तो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन वो है कि जो रिजर्व्ड क्लासेस से नहीं आते, एससी से नहीं आते, एसटी से नहीं आते, ओबीसी से नहीं आते, बट वो जो है फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं, तो उन्हें ये चीज रिजर्वेशन में दी गई थी। तो क्या होगा अब इस एक्ट में? ऐसा ही कुछ नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट ने किया था, उन्होंने भी 10% दिए थे, तो वो क्यों हट गया? ये सारी चीजें जो हैं हम, हम आगे वाले, अ, सेक्शन में पढ़ेंगे, जो कि होगा डेवलपमेंट।
तो अब आइए देखते हैं ये इतना बड़ा आर्टिकल कैसे बना और इसके अंदर क्या-क्या डेवलपमेंट हुई। डेवलपमेंट बहुत ही इंटरेस्टिंग है इस आर्टिकल के। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं मोरारजी देसाई जी के दौर के अंदर। 1979 के दौरान उन्होंने क्या है, मंडल कमीशन की स्थापना करी। अब मंडल कमीशन किसके लिए था? मंडल कमीशन एक रिपोर्ट बनाने के लिए था जो कि बताएगा कि बैकवर्ड क्लासेस के अंदर कौन-कौन इंक्लूडेड हो। तो मंडल कमीशन ने अपनी रिपोर्ट बनाई और उन्होंने बोला कि भारत के अंदर 52% जो हैं वो बैकवर्ड क्लासेस से बिलोंग करते हैं, तो उन्हें 27% रिजर्वेशन देनी चाहिए। और इसका उल्लेख जो है article16 क्लॉज 4 में ऑलरेडी दिया गया है कि बैकवर्ड क्लासेस के लिए क्या रखी जा सकती है, रिजर्वेशन। तो बोला इस तरीके से आप रिजर्वेशन दीजिए। और इसका पैमाना क्या रखा गया, 1931 का सेंसस रखा गया, जनगणना रखी गई, जो कि कास्ट बेस्ड सेंसस था उस समय का। तो समय बीता, मोरारजी देसाई जी की सरकार गिर गई और ये सारी चीजें ठंडे बस्ते में चली। अब ये वापस कब आया, उसके पीछे भी एक हिस्टोरिकल बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी है, हम उस स्टोरी के बारे में भी देखेंगे और फिर आगे की तरफ चलेंगे। तो फिर समय आया वीपी सिंह गवर्नमेंट का। तो वीपी सिंह गवर्नमेंट के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे तो हमें ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग आएगी कि कौन से सर्कमस्टेंसेज में जो है मंडल कमीशन की रिपोर्ट को पब्लिश किया गया या इंप्लीमेंट किया गया। तो दौर उस समय का था जब बहुत ज्यादा जो है कोई भी एक पार्टी अपना बहुमत सिद्ध नहीं कर पा रही थी। वीपी सिंह का दौर था, उन्होंने राजीव गांधी के खिलाफ एंटी करप्शन मूवमेंट चलाया जिसके तहत उन्होंने अपनी बातें आगे रखी और उसी मुहिम के तहत जो है वो जनता दल के नेता चुने गए। अब जनता दल के नेता भी कैसे चुने गए, उस समय तीन दावेदार थे प्रधानमंत्री के पद के, उनमें से सबसे पहले थे वीपी सिंह जी, दूसरे थे देवीलाल जी और तीसरे थे चंद्रशेखर जी। तो अब उस समय पे बात ये चल रही थी कि देवीलाल जी को बनाया जाए और उसी के लिए सहमत थे कौन, चंद्रशेखर जी। बट समय बीता और समय के हिसाब से कौन आया, वीपी सिंह जी। उसकी भी अपने आप में एक स्टोरी है, बट वो हम पोस्ट इंडिपेंडेंस के लेक्चर में, अ, उसको पढ़ेंगे। तो वीपी सिंह जी आए, बट जैसे जैसे समय बीता दो महीने के अंदर अंदर ही देवीलाल जी के बीच में और वीपी सिंह जी के बीच में जो है बहुत ज्यादा टसल होने लगे। और यही चीज को देखते हुए क्या हुआ कि आगे जाके पार्टी के अंदर फैक्शन गिरने लग गए, फैक्शंस होने लग गए, पार्टी के अंदर मतभेद होने लग गए। बीजेपी और लेफ्ट भी इस चीज से परेशान थी कि देवीलाल जी जो हैं उन्होंने अपने पुत्र श्री ओम प्रकाश चौटाला जी को जो है हरियाणा का चीफ मिनिस्टर बना दिया। अब यहां पे पार्टी अपने आप में बट रही थी। वीपी सिंह जी खुद अपने इस कोएलिशन गवर्नमेंट को न्यूक्लियर मटेरियल बोलते थे, क्योंकि आप इस चीज को समझिए, एक तो लेफ्ट पार्टीज भी उस कोएलिशन के अंदर थी और राइट पार्टी जैसे कि बीजेपी वो भी उसके साथ थी। तो दोनों एकदम आइडियोलॉजिकली विपरीत जो पार्टियां हैं उन्हें साथ में लाना कितना मुश्किल रहा होगा उनके लिए। तो जैसे जैसे समय बीतता गया, देवीलाल जी को क्या है, उन्होंने प्रेशर के अंडर आके उन्होंने जो है उनको हटा दिया डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर के पद से। अब वो ये चीज समझ चुके थे कि मेरी जो सरकार है ज्यादा समय तक नहीं चलने वाली।
तो कुछ जगह ऐसा भी बताया जाता है कि शरद यादव और रामविलास पासवान जैसे नेता जो हैं वो वहाँ पे गए और वो उन पे इस चीज का दबाव बनाने लगे कि आपको बैकवर्ड क्लासेस के लिए क्या है, कोई ना कोई, अ, कदम उठाना पड़ेगा, मंडल कमीशन की रिपोर्ट को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। बट जब हम वीपी सिंह जी को देखते हैं तो वो इतने बढ़िया राजनीतिक नेता थे और इतने सुलझे हुए राजनीतिक नेता थे कि वो किसी भी दबाव में कोई भी काम नहीं करते। अब उन्हें मालूम था मेरी सरकार जाने वाली, तो उनके लिए ये सबसे सुनहरा मौका था इतिहास में अंकित होने का। तो उन्होंने अपना प्लान बनाया और इस तरीके से जो है उन्होंने इसको इंप्लीमेंट कर दिया। 6 अगस्त 1990 की शाम को उन्होंने कैबिनेट मीटिंग बुलाई और उस दिन कैबिनेट मीटिंग का जो प्रस्ताव था उसके अंदर मंडल कमीशन को डिस्कस करने की कोई भी बात नहीं कही गई थी। 13 अगस्त को जो है उन्होंने इसको इंप्लीमेंट कर दिया। जैसे ही उन्होंने इसको इंप्लीमेंट किया इसका बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हुआ। राजीव गोस्वामी करके एक हमारे छात्र नेता थे उस समय पे, उन्होंने आत्मदाह की भी कोशिश की और उस वजह से ये मूवमेंट जो है बहुत ज्यादा वायलेंट हो गया। कुछ नेता ऐसे भी, कुछ नेता जो थे छात्र नेता, वो ऐसे भी थे जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेना सही समझा। तो उस समय तक वीपी सिंह जी की सरकार तो चली गई थी और नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट आ गई थी। तो नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट ने जो है उसे चीजों को थोड़ा सा संभालने के लिए 10% जो है किसको दे दिया, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को। तो 25% जो है ऑलरेडी पहले से थे, 23% के करीब, और बाद में उसके बाद हम देखते हैं कि 27% ओबीसी को दे दिया गया। तो 49.5% एग्रीगेट रिजर्वेशन ऑलरेडी हो चुकी थी और उसके ऊपर जो है 10% नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट ने इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को दे दी। तो इसके खिलाफ भी काफी ज्यादा प्रोटेस्ट हुआ कि ये एंटी मेरिट हो रही है चीज, जो सही में लोग आगे आने चाहिए वो नहीं आ पाएँगे इसकी वजह से। तो इसका कहां, कहां इस केस की सुनवाई हुई, इंदिरा साहनी केस के अंदर। तो अब हम देखते हैं इंदिरा साहनी केस के अंदर क्या जजमेंट आया। तो इंदिरा साहनी केस के अंदर 9 जजों की बेंच बैठी जिन्होंने ये जजमेंट सुनाया कि ये जो 27% रिजर्वेशन है ये कॉन्स्टिट्यूशनल है इन नेचर, तो उन्होंने उसे सही ठहराया। पर उन्होंने इस पे एक जो है, एक हम बोल सकते हैं कंडीशन लगा दी। वो कंडीशन ये थी कि ये जो 27% रिजर्वेशन है ये क्रीमी लेयर को नहीं दी जाएगी। अब क्रीमी लेयर कौन थी? क्रीमी लेयर उस समय के हिसाब से जिनके पास 1 लाख से ज्यादा की सालाना तनख्वाह है वो इसके अंदर इंक्लूड नहीं होंगे, जिसको अब बढ़ा के 8 लाख कर दिया गया, तो उन्हें वहाँ से हटाया जाएगा। दूसरी चीज उन्होंने बोली ये 10% जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को दिया गया है ये सही नहीं है, तो इसे भी हटाया जाए। उन्होंने इसके लिए तर्क दिया कि इकोनॉमिकली वीकर होना यह चीज सिद्ध नहीं करता कि आप सोशली वीकर हैं, सामाजिक तौर पे जो है आप पिछड़े हुए हैं, ये चीज सिद्ध नहीं होती इस चीज। फिर उन्होंने इसके अंदर एक सीलिंग लिमिट लगा दी कि कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन जो है 50% तक ही हो सकते हैं, 50% के ऊपर नहीं जा पाएँगे। और सिर्फ जो है एम्प्लॉयमेंट के दौरान जब पहली भर्ती होगी तभी आपको रिजर्वेशन मिलेगी और उसके बाद जो है प्रमोशन में आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगी। अब ये कोर्ट ने अपना जजमेंट दे दिया था, बट इसका रिटेलिएशन जो है लेजिस्लेचर द्वारा भी आना अभी बाकी था। So legislature decided that it will pass 77th Constitutional Amendment Act 1995. What did this Constitutional Amendment Act said? So this uh, Constitutional Amendment Act inserted Article 16(4A, which said that reservation in the promotion was restored. अब जो है रिजर्वेशन दी जाएगी प्रमोशन के अंदर भी, तो एक चीज तो वापस उन्होंने ले ली। अब बात करते हैं दूसरे डेवलपमेंट की जो आया 85th constitutional amendment act 2001 से, अटल बिहारी वाजपेयी जी के दौरान। उसके दौरान ऐड किया गया article 16 क्लॉज 4B, वो ऐड किया गया और उसमें यह चीज बताई गई कि जो वैकेंसीज हैं, अनफिल्ड वैकेंसीज, उन्हें कैरी फॉरवर्ड किया जा सकता है, उन्हें आगे ले जाया जा सकता है, ठीक। और वो चीज जो है वो सीलिंग लिमिट के अंदर ऐड नहीं होगी, तो वो 50% के दायरे के अंदर नहीं आएगी। तो ये जो चीज जो है डेवलपमेंट हुआ उस दौरान। अब इसके अंदर हमें ये चीज भी देखने की जरूरत है कि क्या ऐसा हुआ कि इंदिरा साहनी केस की सारी चीजें वापस ले ली गई। दिखने में ऐसा लग रहा होगा आपको एक बार, बट इंदिरा साहनी केस का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रहा। जैसे कि उन्होंने क्रीमी लेयर इंक्लूड कर दी, उन्होंने ओवरऑल एफिशिएंसी की बात करी आर्टिकल 335 के अंडर, कि बोला कि ओवरऑल, अ, एफिशिएंसी जो है एडमिनिस्ट्रेशन की वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए। तो इसकी वजह से इसके अंदर ये सारे डेवलपमेंट हुए। अब हम आगे एक चीज के बारे में पढ़ते हैं जो कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा कि क्या रिजर्वेशन एक फंडामेंटल राइट है। ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दिया गया है, article16 के अंदर दिया गया है। तो क्या ये फंडामेंटल राइट है? क्या हम इसके लिए प्रोटेस्ट कर सकते हैं? क्या हम इसके लिए सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं? सोचने वाली बात। अगर यहां दिया गया है तो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज भी होनी चाहिए। तो आइए देखते हैं। तो Suresh Chandra Gautam versus state of Uttar Pradesh 2016, इसके अंदर जो है जजमेंट आया, उसके अंदर ये कहा गया कि article 16 clause 4A as well as clause 4B, these are enabling provisions. It means that these enables the sta-, uh, state to make reservation, but it is not obligatory in nature. ये जो है उनके ऊपर कोई बंदिश नहीं है स्टेट के ऊपर कि वो आपको रिजर्वेशन देंगे ही देंगे। ये हमने क्या है पावर दी है, कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर दी है स्टेट को कि वो चाहे तो रिजर्वेशन दे सकते। तो इसके लिए कोर्ट जो है मैंडमस इशू नहीं कर सकती है, कोई ऑर्डर इशू नहीं कर सकती है कि भैया इन्हें आप जो रिजर्वेशन दे रहे हैं वो आप दीजिए, कोई फोर्स नहीं कर सकती कोर्ट। और इसी के तहत क्या हुआ, उत्तराखंड गवर्नमेंट ने 2012 में ये डिसीजन लिया that they are going to fill all the post without any reservation and it was challenged in apex court.
तो इसे एपेक्स कोर्ट के अंदर जो है चैलेंज कर दिया गया, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ ये चीज बोली that there is no right to reservation. आपको जो है आरक्षण का कोई भी अधिकार नहीं है, ये जो है गवर्नमेंट के पास पावर है, वो चाहे तो दे सकती है, ना चाहे तो ना भी दे। तो रिजर्वेशन जो है ना तो फंडामेंटल राइट है, ना लीगल राइट है और ना ही कॉन्स्टिट्यूशन राइट है। ये सिर्फ जो है प्रोविजंस ये अनेबल करते हैं स्टेट को, गवर्नमेंट को कि वो रिजर्वेशन दे सकते हैं। तो I hope you like this video. इसके अंदर हमने article16 के बारे में सारी बात कर ली है और अगर आपके पास कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कोई भी चीज़ जो आप डिस्कस करना चाहते हैं वो भी बताएं। So thank you for watching this video. I hope you liked it. Thank you very much.